मधुपुर्थानक शेत्र के बदिया गाउं में धान की फसल काटने को लेकर विवाद में दो पक्षों द्वारा जमकर मारपीट हो गई मारपीट में दोनों पक्षों द्वारा लाठी, डंडा, ड्रड, कुलाडी, आधी कप्रियों किया गया जिसमें दोनों पक्षों से चार महिला समीत 11 लोग गंभी रूप से जखनी हो गए गायलों का इलाज मधूपोर अनुमंडली अस्पताल में किया जा रहा है गटना के संबन में प्रथम पक्ष भुनेश्वर हादसा ने बताया उक्त खेत हम लोगों को प्रधान की ओर से दिया गया जिस पर हम लोगों द्वारत धान की खेती की गई जबकि दूसरे पक्ष जब रन धान फसल के कटाई कर रहा था जिसे रोकने के बाद वो लोग उगर हो गए लाटी डंडा सही थतियार से हम लोगों पर वार कर दिया जबकि महीं दूसरे पक्ष जहिया देवी का कहना है उक्त जमीन हम लोगों की है उस पर हम लोग धान की फसल की खेती किये थे जिसे हम लोग काट रहे थे जबकि दूसरे पक्ष के लोग विवाद उत्पन करमार पिट शुरू कर दिया बता दे उक्त खेत पर दोनों पक्ष अपना दावा कर रही है पुलिस मामले की चान बीन में जुट गई है मदुपुर से इंतियाजन सारी के रिपो कर दोब्त वाई एमारे उनको भी मथा पहाड़ दिया गया पर मम्मी का भी मापहाड़ दिया है हाँ और चैनलों मना किए हम लोग रोग रहे थे उनको कि नहीं दashing आप लोग थेसला कर लिजे जो होगा उसके बाद आप लोग जो करना कीजीए लेकिन उन्होंनेіз नहीं माना नाज़िक वेश्य फाल हो लगता, वोस्तके मिन फिर से आप देख वेश्याइप perk है ऑलственन ल्गों ने दान लगाया है जबरन जबरन पर जमीन को ये करना चाहता है, जबरजस्ति हतियाना चाहता है, ड़्णाइस पहले होई थी, उसमेंगे जफेष्टर है, परधान हम लोगो खुद जमीन जयुआ है, परधानी जमीन हम लोगो मिला है, उत्वाद के लिए, दिफिकन लिए खरणि परिभार रह कर देखने थार बाप दादा खाड़ देला है और वे के मरंटी और हास दौब बनीगोनी अवर जमना शिंदे विझला साफ काजपतर माझबू थे साफ देखा पूर साफ तो तो तोनी अपन दान का थेखने लिगल है अपन दान का वना है क्रिमार पितने अब मार्यों का रिष्टा मजबूती का